नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं गो टू ONLINE. तो अगर आपका अकाउंट Punjab National Bank में है तो ये video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, तो video को कंप्लीट देखें। देखिए, अगर हम net banking use करना चाहते हैं PNB अकाउंट पर तो उसके दो तरीके हैं। अगर आप खुद से net banking एक्टिवेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास में ATM card होना ज़रूरी है, तभी आप net banking जो है एक्टिवेट कर पाएंगे। और अगर आपके पास ATM card नहीं है तो फिर आपको ब्रांच जाना होगा, वहाँ से आप net banking एक्टिवेट कर पाएंगे। लेकिन भविष्य में जब कभी भी आप अपना लॉगिन password या ट्रांजैक्शन password भूल जाते हैं तो आपको फिर से बैंक विजिट करना होगा, तभी आप उसको रीसेट कर सकते हो। तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि बिना बैंक जाए और बिना ATM card के कैसे आप net banking शुरू कर सकते हो। मैंने यूट्यूब पर बहुत सारे video देखे, बहुत सारे video देखे, लेकिन सभी video में एक ही बात बताई गई कि अगर आपके पास ATM card नहीं है तो आप घर बैठे net banking एक्टिवेट नहीं कर सकते, आपको ब्रांच जाना होगा। लेकिन आज के इस video में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा, एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप बिना बैंक जाए और बिना ATM के net banking शुरू कर सकते हो। अब बात करते हैं UPI pin की। तो देखिए, UPI pin को एक्टिवेट करने के लिए PNB में दो ऑप्शन दिए होते हैं, आधार कार्ड से भी कर सकते हो और ATM card से भी कर सकते हो। लेकिन आधार कार्ड से UPI pin तभी आप बना सकते हो जब आपके आधार कार्ड में और बैंक में एक ही मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आपका आधार आपके खाते के साथ लिंक होना चाहिए, तब तो आप आधार कार्ड की मदद से UPI pin बना सकते हो। अगर ऐसा नहीं है तो आप फिर debit card की मदद से UPI pin बना पाएंगे। तो आज के इस video में मैं आपको वो भी ट्रिक बताऊंगा जिसमें आपका आधार कार्ड आपके खाते के साथ लिंक नहीं है और ना ही आपके पास में debit card है, फिर भी आप UPI pin बना सकते हो। और मैंने ये पहले बनाया है तब जाके video बना रहा हूँ, कोई फेंक video नहीं बना रहा हूँ। ना तो मेरे पास ATM card है और ना ही मेरा आधार बैंक के साथ लिंक है, फिर भी मैंने UPI pin बना लिया और net banking भी चालू कर ली। ये फेंक ट्रिक नहीं है, आपको रियल बता रहा हूँ, ठीक है। video को कंप्लीट देखें, मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जो यूट्यूब पर आपको मिलेगी नहीं, ठीक है। तो कैसे आप बिना बैंक जाए और बिना ATM के net banking चालू कर सकते हो और अपना UPI pin भी बना सकते हो बिना ATM और बिना आधार लिंकिंग के। तो कैसे करना है, तो उसके लिए मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लेके चलता हूं और आपको पहले प्रूफ बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए, मैं आ चुका हूं मोबाइल की स्क्रीन पर और यहां पर मैंने PNB one app open करके रखा है। पहले मैं आपको प्रूफ बता देता हूं कि मेरे पास ATM card नहीं है। तो मैं जाता हूं यहां सर्विस में और सर्विस में जाने के बाद में डेबिट कार्ड्स, और यहाँ से मैं कोई भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। डेबिट कार्ड्स ऑन ऑफ वाला सेक्शन मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर आप ध्यान से देख लीजिए, डबल जीरो डबल वन है, इसको हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप पढ़ लीजिए, no cards link for the selected account number, यानी इस अकाउंट नंबर पर कोई कार्ड लिंक नहीं है। और भी मैं आपको प्रूफ बता देता हूँ। देखिए आज डेट है 11 फरवरी और मैंने ये अकाउंट खोला था, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग ऐप, ठीक है, डेट यहाँ पर देख लीजिए 10 फरवरी, यानी कल ही मैंने ये अकाउंट ओपन किया है। और मैं आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर भी कंफर्म करा देता हूँ, देखिए डबल जीरो डबल वन, ठीक है। अब आगे आपको मैं प्रूफ करने वाला हूँ। अब यहाँ पे मैं फ़ोनपे में जाता हूँ और फ़ोनपे में जाने के बाद में यहाँ पे मैं जाता हूँ चेक बैलेंस पर, और यहाँ पे देखिए Punjab National Bank वही डबल जीरो डबल वन वाला अकाउंट है, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए upi pin मैंने बना लिया है, मैं आपको बैलेंस भी चेक करके दिखा देता हूँ, ठीक है। upi pin बन रहा है। अब मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि मेरा आधार इससे लिंक है या नहीं है। तो मैं जाता हूँ प्रोफाइल सेक्शन में और यहाँ से PNB सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से रीसेट upi pin, ठीक है। यहाँ पे debit card मांग रहा है, debit card मैंने आपको बता दिया मेरे पास है ही नहीं। और यहाँ पे आधार कार्ड पे क्लिक करेंगे हम। अब यहाँ पे भी मैं आपको बता देता हूँ, देखिए it looks like this bank account not link with your Aadhaar number, यानी आधार नंबर से लिंक नहीं है। तो यहाँ पर मैंने आपको सारे प्रूफ दे दिए। मैंने upi pin भी बना लिया है बिना debit card के, और मैंने जो है net banking भी बना ली है बिना debit card के। मैं आपको net banking का भी प्रूफ आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जाता हूँ मैं गूगल में, और यहाँ पे जाता हूँ मैं, यहाँ पे टाइप करेंगे PNB, ठीक है, PNB टाइप करेंगे। यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे। मैं आपको पूरा प्रूफ दिखा दूँ पहले, फिर आपको बताऊंगा कि ये मैंने कैसे किया। तो यहाँ पर लॉगिन, इंटरनेट बैंकिंग, फिर से लॉगिन, रिटेल बैंकिंग, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको पहले लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इंटरनेट बैंकिंग मैंने लॉगिन कर लिया है और आप देख पा रहे होंगे। और मैं आपको प्रूफ भी बता देता हूँ, वही अकाउंट है, यहाँ पे आप देख लीजिए डबल जीरो डबल वन, ठीक है। अब ये मैंने कैसे किया वो आपको अब बताऊंगा, आप ध्यान से समझना। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको जाना है PNB वन ऐप में। तो मैं PNB one app login कर लेता हूँ। तो ये रहा हमारा PNB one ऐप, ठीक है। अब PNB वन ऐप में आपको क्या करना है, जाना है सर्विस में। सर्विस में जाने के बाद में डेबिट कार्ड्स पर जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा वर्चुअल debit card, तो इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको क्लिक करना है रिक्वेस्ट वर्चुअल debit card, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद में ऊपर सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद में यहाँ पर आपका कार्ड जो है बन जाएगा। तो मेरा पहले से बना हुआ है, यहाँ पर एरर आ गया है, virtual card already issue in account, यानी आपको वर्चुअल कार्ड बना लेना है। तो वर्चुअल कार्ड कैसा दिखता है मैं आपको बता देता हूँ। वर्चुअल कार्ड बनाने के बाद में आपको वर्चुअल कार्ड को एक्टिवेट कर लेना है, एक्टिवेट वर्चुअल कार्ड पर क्लिक करके। और एक्टिवेट करने के बाद में आपको नीचे क्लिक करना है view virtual debit card. View virtual debit card पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ से अकाउंट नंबर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद में और यहाँ से फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन password देंगे। ट्रांजैक्शन password देने के बाद में otp डालेंगे। otp डालने के बाद में तो इस तरह का वर्चुअल कार्ड आपको नज़र आ जाएगा। वर्चुअल card number आपको जो है नोट कर लेने हैं और इसी वर्चुअल debit card का आपको पिन बना लेना है। पिन कैसे बनाना है उसके लिए मैं ऑलरेडी video बना चुका हूं और उस video का लिंक मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वो video देख करके आप इस वर्चुअल कार्ड का ATM pin बना लीजिए। पिन बनाने के बाद में फिर आपको क्या करना है, net banking एक्टिवेट कर लेनी है। और इसी debit card की सहायता से आप UPI pin भी बना सकते हो। लेकिन आपको ध्यान रखना है, अगर आपने आज वर्चुअल कार्ड को बनाया है और एक्टिवेट किया है तो UPI pin आप 24 घंटे बाद बनाएं। मैंने कल ट्राई किया था UPI pin बनाने के लिए, लेकिन कल नहीं बन पाया, लेकिन आज मैंने ट्राई किया तो मेरा UPI pin इसी debit card से बन गया। तो video आपको पसंद आया हो तो video को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाएँ। फिर मिलता हूँ नई ट्रिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।